नमस्कार दोस्तों वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल आज हम आपको लेकर चलेंगे चिकन मीट फैक्ट्री के अंदर जहां पर ताजा और सुरक्सित चिकन मीट तयार किया जाता है क्या आपने कभी सोचा है कि जो चिकन आप खाते हैं वो फैक्ट्री में कैसे प्रो फ्रेंड्स 21 डेज के बाद जो हैं अंडों से चूजे बाहर निकलते हैं यह एक नैचुरल प्रोसेस होती है लेकिन इसे मौडन टेक्नीक से इतना फास्ट किया जाता है कि मीट प्रोसेसिंग फैक्ट्री में यह बहुत ही काम आती जनम के तुरंत बाद चूजों का अनरिक जो को एक बिसेस आहार और देखवाल की जाती है ताकि वे तेजी से बढ़ सके और सही बजन तक पहुंच सके इस प्रोसेस में कुछ ही हफ्ते लगते हैं एक वार चूजे बड़े हो जाते हैं तो उन्हें मीट प्रोसेसिंग प्लांट में बेजा जाता है और उनका मास्क निकाला जाता है जो बाजार में बेचा जाएगा चिकन मीट प्रोसेसिंग सुरू होने से पहले हर चिकन की कड़ी जाज की जाती है ताकि उसमें कोई भी समस्या या बिमारी ना हो चिकन फैक्टरी में कई लेवल पर क्वालिटी चेक्स होते हैं जैसे कि उसका बजन ताज पाई का बहुत ही ज्यादा द्यान रखा जाता है यहां पर चोटी सी चोटी गलती को भी सुदारा जाता है ताकि जो कंज्यूमर को हैं केवल बहतरीन क्वाल्टी का मीट ही पाए यहां से चिकन को काटने और पैकिंग के लिए बेजा जाता है हाई टेक मसीने चिकन को या उसमें ना हो यहां की पैकेजिंग पूरी तरह से आटोमेटिड होती है जिससे की मीट के संपर्क में किसी भी तरह का हाथ नाए हर पैकेट पर उत्पादन की तारीक और एकस्पारी डेट तै की जाती है अब बारी आती है कोल्ड स्टोरेज की प्रोसेस किये गए चिकन को तुरंट कॉलिट स्टोरेज में रखा जाता है ताकि उसकी ताजगी बरकरार रहे और यह कनफार्म किया जाता है कि चिकन सही तापमान पर रहे ताकि जब भी आप इसे ख्रीजे तब यह एक दम फ्रेश हो यहां से पैकेज चिकन जो है सूपर मार्केट और स्टोर में बेजा जाता है जहां पे आप उसको परचेज कर सकते हैं तो दोस्तों ये था चिकन मीट फैक्टरी के अंदर का सफर फैक्टरी के अंदर हाइजिन क्वालिटी और स्वक्षा का बहुत ध्यान रखा जाता है तापकी आपको मिल सके सबसे अच्छा और ताजा चिकन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना बूले क्योंकि हम लाते रहेंगे ऐसे ही मज़ेदार और जानकारी से बरे वीडियो तो मिलते हैं आप